नमस्कास अभी को, मैं हूर शब, आपका Excel दोस्त इस बार बात करूँगा Basics of Power BI Visualization के बारे में दोस्तो ये एक beginner level का वीडियो सीरीज है जहांपर मैं एक dataset लूँगा और उसके उपर किस तरह Power BI का visualization हम तयार कर सकते हैं इसका पूरा journey, ये पूरा सफर मैं आपके साथ शेर करूँगा हमारे पास जो data है वो 3 साल का sales data होगा 2016, 2017 और 2018 हम जो product sell करते हैं वो 4 business segment में बाटे जा सकते हैं Bikes, Components, Clothing and Accessories हर customer या तो gold customer है या silver customer या platinum customers है वे भिन देशों में हमारे products बेचे जाते हैं तो आई देखते हैं कि sales का pattern क्या है जब हमने 2016 में काम शुरू किया था तो देखा गया था कि में इसे लिके September की बीच में अच्छा sales रहा अगर मैं तीन सालों की बात करूँ तो 16, 17, media careers थे average sales हुआ था लेकिन 2018 बहुत ही अच्छा गया US और Canada हमारे दो prime markets है तो जैसे ही मैं silver पे click करता हूँ silver category के जितने भी customer के sales हैं वही आपको dashboard में दिखेंगे वैसे ही अगर मैं gold category customer पे click करता हूँ सिर्फ gold customer के gross sales आपको देखने को मिलेंगे अगर by chance मैं January पे click करता हूँ तो आप दिखो कि January महिने में 2 million dollars का sales हुआ था top 5 products कौन से थे और उसके अंदगर आपको जानना है कि UK में क्या नजारा था तो January UK का sales का पूरा details आपके सामने दोस्तों ये बहुत ही basic level का interactive dashboard है और हम देखेंगे हमारे अगले वीडियो में कि किस तरह data को हम import करेंगे किस तरह हम ये सारे dashboard को तयार करेंगे और आप ये share कर सकते हो अपने end users के साथ काफी सारे छोटे छोटे वीडियो में मैं इन सारे steps को divide करूँगा तो मेरे साथ बने रहिए मैं ले चलता हूँ basics of power BI visualization के steps में